नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel allvgfx पर। दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कुछ चीज़ें और कुछ जानकारी के बारे में windows के लिए। जैसे कि हम देख सकते हैं कि अगर आपको windows का के बारे में जानकारी लेनी है, पता करना है, तो कैसे पता करेंगे आप। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारे पास में एक छोटा सा आइकॉन होता है, ये वाला windows का, ये वाला। यहाँ पे आपने क्या करना है, राइट क्लिक करेंगे, ये वाला। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कई लोगों को दिक्कत होती है कि उन्हें प्रोग्राम एंड फीचर्स के बारे में नहीं मालूम पड़ता। ये देखिए, यहाँ से हम windows इंस्टॉल uninstall software को कर सकते हैं। दोबारा हम यहाँ पे जाएंगे, ये हमारे पास में पावर का ऑप्शन होता है, इवेंट होता है और ये डिवाइस मैनेजर होता है। दोस्तों डिवाइस मैनेजर आपका क्या काम करता है, आइए जानते हैं। ये डिवाइस मैनेजर हमारा ये वाला होता है। यहाँ से आपको मालूम पड़ेगा कि आप किस किस चीज़ के लिए आपके कंप्यूटर की नॉलेज क्या है, आपके कंप्यूटर में कॉन्फ़िगरेशन क्या है, इन चीज़ों के बारे में। ये देखिए डिस्क ड्राइवर क्या है, आपके किंगस्टन की रैम पड़ी हुई है, इसमें एसएसडी हार्ड डिस्क है और डिस्प्ले अडेप्टर है, यानी कि एनवीडिया का जी फोर जी टी एक्स एक सौ पचास का कार्ड हमने इसमें डाला हुआ है। ये देखिए, आप देख सकते हैं ये पूरा का पूरा कीबोर्ड है ये, और ये आपका सी डी रोम ड्राइव है। इस तरह आप पूरा का पूरा इसमें देख सकते हैं प्रोसेसर कौन सा, आई सेवन सतासी सौ प्रोसेसर है, है ना। तो यहाँ पे आप control panel की जगह आप इसमें जा सकते हैं। इसको हम बंद कर देते हैं। दोबारा हम यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं डिस्क मैनेजमेंट। डिस्क मैनेजमेंट क्या होता है दोस्तों, ये देखिए डिस्क मैनेजमेंट। दोस्तों कई लोगों को पता नहीं रहता है कि डिस्क मैनेजमेंट में कैसे जाएं और डिस्क मैनेजमेंट क्या काम करता है। दोस्तों डिस्क मैनेजमेंट जो काम करता है वो क्या है कि एक तो आप अपनी हार्ड डिस्क को, कई लोगों की प्रॉब्लम होती है कि उनका डाटा नहीं चलता है। जैसे ही आप यहाँ पे देखिए, ये डोंगल मैंने लगाया हुआ है यहाँ पे, अगर आप यहाँ से अपनी फाइल का रीनेम करना चाहते हैं, यानी कि डिलीट करना चाहते हैं या चेंज ड्राइव लेटर पाथ करना चाहते हैं। बहुत से लोग कहते हैं कि ड्राइव लेटर पाथ हम चेंज करना चाहते हैं, उन, उनसे नहीं होता है। तो यहाँ पे जैसे ही हम इसको टी ड्राइव में इसको कर देता हूँ, ये देखिए मैं इसको ओके करूँगा तो नाम चेंज हो जाएगा एकदम यहाँ पे, जो मैं अभी नहीं कर रहा हूँ, है ना। ये हमारी सी ड्राइव होती है, डी ए और ई, इस वक्त इसमें तीन ड्राइव अवेलेबल हैं और ये बाकी आपकी पार्टीशन होते हैं जो खाली रहते हैं आपके, ये वाले, है ना।
यहाँ से आप नाम चेंज कर सकते हैं वहाँ से। और ये होता है कंप्यूटर मैनेजमेंट आपका, जो मैंने आपको अभी बता दिया है पूरा का पूरा। ये देखिए, ये आपका कंप्यूटर मैनेजमेंट होता है। डिस्क मैनेजमेंट इससे पहले मैंने आपको बताया था। यहाँ से टास्क शेड्यूल है आपका, आप देख सकते हैं। इवेंट व्यूअर्स है, शेयर फोल्डर है, आप शेयर कुछ भी करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। लोकल यूजर, यानी कि ये काम आता है दोस्तों आपका जब आप किसी फाइल को शेयर करना चाहते हैं, ट्रांसफ़र करना चाहते हैं किसी जगह पे। ये परफॉर्मेंस आपके सिस्टम की क्या चल रही है ये यहाँ से आप देख सकते हैं। ये देखिए, ये आपकी परफॉर्मेंस चल रही है। एथरनेट कनेक्शन आपका चल रहा है अभी, फिजिकल डिस्क ये रीड कर रही है आपकी, प्रोसेसर इंफॉर्मेशन ये जा रही है आपकी, स्टोरेज आ गया आपका, डिस्क मैनेजमेंट जो आपको मैं बता चुका हूँ, ये सी ड्राइव, डी ड्राइव। तो इस बात का ध्यान दीजिएगा दोस्तों कि कई बार डाटा आप चलाते हैं, यूज करते हैं, तो वो डाटा आपका डी ड्राइव में ही चलता है हमेशा, क्योंकि क्या होता है कि डी ड्राइव और सी ड्राइव को कनेक्ट कर दिया जाता है, जिससे प्रोसेसर के थ्रू आपका डाटा सी ड्राइव में ट्रांसफ़र किया जाता है, यानी कि डी से सी में कॉपी किया जाता है दोस्तों। इसको हम बंद कर देते हैं। अब आगे मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये देखिए, ये होता है हमारा कमांड प्रमोट। कमांड प्रमोट क्या होता है आपका कि कमांड प्रमोट के द्वारा हम किसी भी Windows की की को रन कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे लिखते हैं C D dot C D Windows, ये देखिए यूजर में आ गए। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ट्री। ट्री की एक कमांड होती है दोस्तों जो कि सिस्टम को फास्ट करने के काम में आती है, है ना। तो वो मैंने आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। और ये आप देख सकते हैं कमांड प्रमोट आपका हो गया है। Control panel, control panel क्या होता है? control panel आपका ये वाला होता है जिसके अंदर से जाके आप किसी भी चीज़ को, ये वाला है control panel, इसको हम थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे दो आइकॉन होते हैं, एक स्मॉल आइकॉन होता है, एक लार्ज आइकॉन होता है, है ना। और कैटेगरी में आप चले जाएंगे तो इस टाइप का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। किसी भी सॉफ्टवेयर को अनइंस्टॉल करना चाहते हैं, इंस्टॉल करना चाहते हैं, आप यहाँ से कर सकते हैं। और ये नेटवर्क का आपका प्रोसेस होता है। उसके बाद आ जाता है आपका हार्डवेयर एंड साउंड। हार्डवेयर और साउंड आप यहाँ से अपना ट्राई कर सकते हैं, देख सकते हैं। और यहाँ पे हम इसको थोड़ा सा छोटा कर देते हैं, मैं इसको इस टाइप से ले लेता हूँ। ये देखिए यहाँ से मैंने ले लिया।
लार्ज आइकॉन किया। यहाँ पे आपके पास में डेट एंड टाइम आ जाता है, एडमिनिस्ट्रेटिव टूल आ जाते हैं। ये देखिए कई बार होता है एडमिनिस्ट्रेटिव टूल्स हम देखते हैं तो वो यहाँ से सर्च कर सकते हैं। यहाँ पे हम जाके विंडोज़ फायरवॉल सिक्योरिटी हमें ऑफ करनी पड़ती है तो हम यहाँ से कर सकते हैं। ठीक है, इसको बैक कर देते हैं हम। उसके बाद में फाइल एक्सप्लोरर ऑप्शन जो आपका आता है वो यहाँ से आता है, file explorer option. File explorer option क्या होता है दोस्तों कि कुछ हमारी हिडन फाइल्स जो होती हैं, जैसे यहाँ पे होता है show hidden files and folder, तो हम क्या हमेशा हमारा क्लिक रहना चाहिए don't show hidden and files और फोल्डर। ये आपका माउस का ऑप्शन होता है, माउस आपका कितना स्लो रखना चाहिए कितना फास्ट रखना चाहिए, ये सिर्फ हमारा ऑप्शन बीच में ही रहना चाहिए हमेशा, क्योंकि जब भी माउस हम किलो स्लो और फास्ट रखेंगे, ये देखिए माउस को हमेशा सेंटर में रखें अगर आप अपना माउस को सही यूज करना चाहते हैं दोस्तों। तो इस तरह यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन हैं जिनको आप यूज कर सकते हैं। विंडोज़ डिफेंडर का मैं यूज आपको एक Video में दोस्तों बता चुका हूँ पहले ही आपको कि विंडोज़ डिफेंडर को हम कैसे स्टॉप करते हैं, क्योंकि इसके अंदर कुदरती एक ऐसा एंटीवायरस होता है दोस्तों जिस जो इनबिल्ट ही इसके अंदर आता है और उसको की वजह से सिस्टम बहुत ही स्लो चलता है। तो इसको आप जो ना नज़रअंदाज कर दें और स्टॉप कर रहे हैं हमेशा। आगे मैं आपको बताऊंगा कुछ और नई चीज़ों के बारे में जानकारी। So please keep watching my tutorial on the YouTube channel.